जो है कि सत्ता परिवर्तित होता है तो मुख्यमंत्री बदलता है, यहाँ उप मुख्यमंत्री बदलते हैं। नीतीश कुमार तो यो कहें कि अब परिवारवाद खत्म करेंगे।
कई के रोटी तावा में नीतीश कुमार हवा में।
हम्म।
अब इनका अस्तित्व नहीं रहा, कुछ भी कह लें, लेकिन बिहार के लोग अब सुनने वाला नहीं है।
हाँ। जी का तो इतना अस्तित्व है कि पिछला नौ टर्म से जो है कि मुख्यमंत्री बन रहे हैं।
बिहार में सत्रह महीने में तेजस्वी जी ने RJD कोटे से दो लाख कुछ हजार शिक्षा में बहाली किए हैं, टीचरों का बहाल किए हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। नीतीश कुमार कह रहे कि मुख्यमंत्री हम थे तो हम न दिए जी।
चारा घोटाला चारा घोटाला पूरे बिहार में धबोरा पीट रहा है लोग। गाय हमर, भैंस हमर, चारा हमर खा गए, दिक्कत का है?
हाँ। हाँ। नीतीश जी भी कर रहे हैं कि 2024-25 में अब राजद को हम समाप्त कर देंगे।
अरे
इधर तेजस्वी कर रहे हैं कि नीतीश जी का चौबीसे में खत्म हो जाएगा। एक तरफ सरकारें बदली तो दूसरी तरफ हम ग्राउंड जीरो से ये रिपोर्ट आपको दिखाते चल रहे हैं कि किस प्रकार से लोगों के अंदर जो फीलिंग्स है वो कैसा है। अभी हम जो है चेता बाबा स्थान है, ये छपरा जिला का एक जगह है जहां हम मौजूद हैं और ग्रामीणों से हम जा जाकर पूछने का प्रयास कर रहे हैं कि नीतीश जी जो है फिर पलटी मार दिए हैं, कैसे देखते हैं?
नीतीश जी देखिए भाजपा से डर गए।
हाँ।
वो डर गए हैं कि ईडी और सीबीआई हम पे न छापा मार देवे, इसके कारण वो भाजपा में भाग गए हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
हम लोग लालू यादव के विचारधारे के लोग हैं, हर लोग बिहार के लालू है।
हाँ। हाँ।
हम लोग भाजपा से लड़ने डरने वाले हैं।
हाँ।
जब लालू जी नहीं डरे तो उनका ये नौजवान कार्यकर्ता डरेगा।
हाँ। हाँ।
हम लोग पूरे बिहार में घूम घूम कर लालू यादव के लिए एक एक वोट मांगकर 2024 में और 25 में बिहार में भाजपा और JDU को साफ करने का काम करेंगे।
हम्म। तो नि, नीतीश जी जब जा रहे थे तो लालू जी के बेटा जो तेजस्वी है वो तो गिड़गिड़ा रहा था कि नीतीश जी नहीं जाइए नहीं जाइए, हम सत्ता से बेदखल हो जाएंगे तो फिर बहुत गड़बड़ हो जाएगा जी। तो आप कह रहे हैं कि डरने वाले नहीं हैं।
देखिए वो तेजस्वी जी गिड़गिड़ा नहीं रहे थे, वो बिहार के नौजवान को रोजगार देने के लिए, बिहार को सुधारने के लिए जो कुछ दिनों से नीतीश कुमार ने बिहार के युवाओं को बर्बाद करने का काम किया है, उसे संभालने के लिए आज देख लीजिए पूरे बिहार में सत्रह महीने में तेजस्वी जी ने RJD कोटे से दो लाख कुछ हजार शिक्षा में बहाली किए हैं, टीचरों का बहाल किए हैं।
हाँ। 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 हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
नेता नीतीश कुमार जी बताइए अपने विभाग से बिहार के युवाओं को क्या दिए हैं?
तो नीतीश कुमार कह रहे कि मुख्यमंत्री हम थे तो हम न दिए जी।
उसके पहले भी तो मुख्य
आप भी पेपर छपवा रहे हैं, नीतीशो कुमार पेपर छपवा रहे हैं।
अरे अरे पत्रकार भाई, आप भी भाजपा से बिक तो नहीं न गए हैं।
हाँ। हाँ।
इसके पहले भी तो नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे, काहे नहीं रोजगार दे दिए?
हाँ।
पूरे बिहार के नौजवान बेहाल था।
रोजगार नहीं दिए लेकिन रोडवा दिए ना जी, तब ना उस पर चल रहा है बिहार के जनता।
रोडवा तो पहले ही था, रोडवा का लालू यादव नहीं किए थे, लालू यादव कर दिए, उसी पे ये पीच कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। नीतीश कुमार तो यो कहे कि अब परिवारवाद खत्म करेंगे।
परिवारवाद खत्म करेंगे, डर से पलटी मार दे रहे हैं, परिवारवाद खत्म करेंगे।
हाँ। हाँ।
अरे नीतीश जी अभी भी मौका है, संभल जाइए, नहीं तो बिहार में आपका अस्तित्व नहीं रहेगा।
हम्म। हम्म। नीतीश जी का तो इतना अस्तित्व है कि पिछला नौ टर्म से जो है कि मुख्यमंत्री बन रहे हैं।
ये सब चीजें,
यहाँ हर जगह जो है कि सत्ता परिवर्तित होता है तो मुख्यमंत्री बदलता है, यहाँ उप मुख्यमंत्री बदलते हैं।
ये देखिए, जनता के वोटों को और पूरे बिहार के जनता को गुमराह किया जा रहा है, यहाँ मजाक बनाया जा रहा है, जिससे पूरे बिहार के लोग अब समझ चुका है इनके झांसे में अब आने वाला नहीं है।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 अच्छा, नीतीश जी नीतीश जी अपने भाषण में कर रहे थे कि हम जेपी कर्पूरी ठाकुर के विचारों पे चलने वाले लोग हैं, हम समझौता नहीं करेंगे।
अरे मकई के रोटी तावा में, नीतीश कुमार हवा में, अब इनका अस्तित्व नहीं रहा।
हम्म।
कुछ भी कह लें, लेकिन बिहार के लोग अब सुनने वाला नहीं है।
हाँ। हाँ, मोदी जी भी कह रहे हैं।
क्या मोदी जी कह रहे हैं?
मोदी जी कह रहे हैं कि नीतीश बाबू हमारे साथ आइए, अब आगे जो है देखा जाएगा, केंद्र में लिया जाएगा।
हो कुछ भी नहीं होगा, बिहार से इन लोगों का अब सफाया है जी।
हाँ।
अब हम लोग चढ़ने वाले नहीं हैं, अब लोग हम लोग लड़ेंगे और जीतेंगे और बिहार में तेजस्वी जी का सरकार बनेगा और पूरे देश में पूरे बिहार के युवा को रोजगार मिलेगा।
हम्म। हाँ। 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 हाँ, पूरे बिहार के युवा को रोजगार दीजिएगा।
बिल्कुल मिलेगा।
तो कैसे रोजगार दीजिएगा जी?
अरे आप देख, अरे 2025 तो आने दीजिए, 2025 में मत जाइए, बहुत जल्दी ही उधर से लोग आ रहा है, तेजस्वी जी के साथ आएगा और सरकार बनेगा फिर से।
सत्ता है ये नहीं है। हाँ। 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 हाँ।
जिस तरह से सत्रह महीना में रोजगार मिला है और कितना रोजगार को ऐलान कर दिए थे tejashwi Yadav जी, उसको भी इन लोगों ने दबा दिया है।
हाँ। हाँ। हाँ।
हाँ, बिहार के युवा के साथ ये लोग खिलवाड़ कर रहे हैं।
युवा के साथ कहाँ खिलवाड़ कर रहे हैं?
अरे तेजस,
चारा देखिए, चारा घोटाला में संलिप्त है लालू यादव, जेल गए। अब जमीन वाला जो मामला है तो जितना बिहार को ठगे हैं, लेके भागे हैं, तो जेल तो जाना ही ना पड़ेगा जी। तो अब कर रहा है तो जब सीडी करवाई, ईडी कार्रवाई कर रहा है तो आप लोग कर रहे हैं कि मोदी जी करवा रहे हैं।
अरे चारा घोटाला, चारा घोटाला पूरे बिहार में ढबोरा पीट रहा है लोग। गाय हमर, भैंस हमर, चारा हमर खा गए, दिक्कत क्या है?
हाँ। हाँ। हाँ।
काला चिल्ला रहा है सब।
तो लोग आप गरीब का ना चारा खा गए जी।
गरीब का चारा खाए, सब कुछ हमरे था, तोरा का दिक्कत है?
हाँ। हाँ। हाँ, सब कुछ आप ही का था।
ता?
हाँ। अच्छा, आने वाला जो समय है 2024 और 2025, युवा किधर जाएगा?
युवा तेजस्वी जी की ओर जाएगा, पूरे बिहार के युवा।
हाँ। हम्म।
और इससे बिहार के जिस जिस तरह से तेजस्वी जी ने रोजगार दिया है, इससे पूरे देश के युवा तेजस्वी जी के तरफ आकर्षित हो रहे हैं और पूरे युवा तेजस्वी जी के एक साथ होकर चल रहे हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो तेजस्वी जी को आगे बढ़ाने का काम किया जाएगा 2024 और 25 में पूरे बिहार में तेजस्वी मय हो जाएगा।
हम्म। आ, हाँ। तेजस्वी मैं कर दीजिएगा।
जी पूरे
नीतीश जी भी कह रहे हैं कि 2024-25 में अब राजद को हम समाप्त कर देंगे।
अरे इन,
इधर तेजस्वी कह रहे हैं कि नीतीश जी का चौबीसे में खत्म हो जाएगा खेला।
इनका कोई अस्तित्व है?
हाँ।
कुमार जी का कोई अस्तित्व है?
हम्म। हाँ कोई अस्तित्व नहीं है।
इनो कुछ नहीं। अब इनका अब ये तीसरे नंबर का पार्टी हो चुके हैं।
हाँ। हम्म।
अगली बार से इनको पूरे सफाया कर दिए।
अरे तो नंबर वन के पार्टी है तब ना सरकार में है जी। जीतन राम मांझी उधरे हैं, चिराग पासवान उतरे हैं, सारा युवा तो उन्हीं के तरफ है।
अब एक बात बताइए, हमेशा से लोग तेजस्वी जी को परिवारवादी कहते आए हैं।
हाँ। बिल्कुल।
आप आज तक कोई मीडिया वाला चलाया है कि चिराग पासवान को कोई भाजपा होखे या कोई भी पार्टी होखे जो उनको परिवारवादी कहे?
हाँ। हाँ।
सुने हैं आप?
नहीं सुने हैं।
कभी नहीं।
क्या लगता है भविष्य में क्या कुछ होने वाला है?
भविष्य में पूरा बिहार तेजस्वी मय होगा और पूरे बिहार को युवा को रोजगार मिलेगा, पूरे बिहार के युवा खुश रहेगा और आगे बढ़ेगा।
हाँ। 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 आगे बढ़ते रहेगा।
जी बिल्कुल।
चलिए, तो ये कुछ तस्वीरें हैं ग्रामीणों से हमने जानने का प्रयास किया और इन लोगों का स्पष्ट रूप से कहना है कि भविष्य जो है वो तेजस्वी के हाथों में ही है। नीतीश कुमार जी ने क्या कुछ किया ये आप लोगों ने देखा। फिलहाल इस वीडियो के विषय में क्या सोचते हैं, प्रतिक्रिया हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर साझा कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार।